Hello friends, welcome to Computer Centric. दोस्तों, आज हम एक नया सब्जेक्ट शुरू करने जा रहे हैं जो कि है Operating System. जो बच्चा कंप्यूटर साइंस से है उसने ये वर्ड सुना होगा Operating System, और कौन-कौन से Operating System है ये भी उसे पता होगा। लेकिन जो बच्चा कंप्यूटर साइंस का नहीं है उसको भी ये वर्ड पता होगा, Operating System क्या होती है, कौन-कौन सी होती है, विंडोज़ होती है, एंड्रॉयड होती है, आईओएस होती है। दोस्तों, सिर्फ जानना कि भी कौन-कौन सी Operating System होती है ये इनफ नहीं है। ये Operating System क्या काम करती है, इसका पर्पस क्या है, इसके गोल क्या है और किस तरह से ये काम करती है और किस तरह से हमारी कंप्यूटर सिस्टम के लिए ये Operating System इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें हम आज के सेशन में देखेंगे और ये सारी चीज़ें हम इस सब्जेक्ट में देखेंगे। आज हम इस सब्जेक्ट का syllabus का, जो अपना GATE का syllabus है उसका एनालिसिस करेंगे और इस सब्जेक्ट में क्या आता है हम syllabus का एनालिसिस करें उससे पहले Operating System क्या है, इसके गोल क्या है, कौन-कौन सी Operating System है, क्यों Operating System की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ों को समझेंगे और उसके बाद syllabus का एनालिसिस करेंगे। दोस्तों, ये सब्जेक्ट बहुत ही आसान है, बेसिक सब्जेक्ट है कंप्यूटर साइंस का, बहुत ही आसान है, छोटा सा सब्जेक्ट है और इस सब्जेक्ट के ऊपर के क्वेश्चंस GATE में काफ़ी अच्छे मार्क्स के पूछे जाते हैं, छः से आठ मार्क के या कभी-कभी दस मार्क के और कभी-कभी बारह मार्क्स के क्वेश्चन भी Operating System से आते हैं। तो ये सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, छोटा पैकेज, छोटा पैकेज और बड़ा धमाका, ऐसा ये सब्जेक्ट है और डिफिकल्ट भी नहीं है, बहुत ही आसान है। लॉजिकली चीज़ों को अगर समझेंगे, हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको बहुत ही आसान तरीके से ये सब्जेक्ट समझ में आ जाएगा। चलिए तो हम syllabus एनालिसिस करें, इससे पहले देखते हैं कि भी Operating System की ज़रूरत क्यों है। दोस्तों, अगर आपने मेरा जिस्ट ऑफ कंप्यूटर साइंस वाला वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं जिस्ट ऑफ कंप्यूटर साइंस वाला वीडियो सेशन देखिए। उसमें मैंने पूरी चीज़ समझाई हुई है, कंप्यूटर साइंस के जो अलग-अलग सब्जेक्ट है किस तरह से एक दूसरे के साथ आपस में रिलेटेड है, ये सारी चीज़ें मैंने उसमें समझाई हुई है। अब यहाँ पर उसका कुछ पोर्शन जो कि Operating System के साथ रिलेटेड है मैं उसे यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब दोस्तों, एक टिपिकल कंप्यूटर सिस्टम की अगर बात करें तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ें होंगी, कौन-कौन से कंपोनेंट्स होंगे, उसमें कौन-कौन से पार्ट्स होंगे, चलिए समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक आ, चलिए मैं ले रहा हूँ, ये है एक मेरा प्रोसेसर। मैं कंप्यूटर सिस्टम की बात कर रहा हूँ तो the heart of computer system, the heart of any computer system would be the processor, because ये प्रोसेसर है जो एक्चुअल चीज़ों को रन करता है, जिसके ऊपर हमारी सारी चीज़ें, हमारी इंस्ट्रक्शंस रन होती है। ठीक है, so this is, let's say this is, ये है हमारा प्रोसेसर जिसे हम बोलते हैं माइक्रो प्रोसेसर या प्रोसेसर सिंपल। ठीक है, अब इसके साथ साथ मेरी कंप्यूटर सिस्टम में और क्या चीज़ें होंगी, इसके साथ साथ एक तो होगी मेमोरी, ठीक है, इसके साथ साथ होगा मेरा IO unit, that is input output unit, और इसके साथ साथ होगी मेरी हार्ड डिस्क। ठीक है, तो ये है मेरी हार्ड डिस्क। चलिए मैं सबको नाम दे देता हूं। So this, this are my IO devices. ये है मेरी मेन मेमोरी। ठीक है, this is my main memory और इसे हम बोलते हैं रैम, राइट। या तो आप इसे मेन मेमोरी बोलिए या प्राइमरी मेमोरी बोलिए या रैम बोलिए। And this is my secondary memory, this is my secondary memory, और या तो आप इसे बोलिए हार्ड डिस्क। चलिए अब समझने की कोशिश करना दोस्तों, मैंने जो भी प्रोग्राम्स लिखे हुए हैं, मैंने जो भी सॉफ्टवेयर मेरी कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल किए हुए है, वो सारे कहां पर होंगे? हमारी सेकेंडरी मेमोरी में होंगे, राइट। आपकी जो सी ड्राइव है, डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, वो क्या है? आपकी सेकेंडरी मेमोरी, आपकी हार्ड डिस्क। तो हम जो भी प्रोग्राम इंस्टॉल करते हैं वो सारे कहां पर है? यहां पर सेकेंडरी मेमोरी में है। ठीक है, अब किसी भी प्रोग्राम को रन करना है, अगर आप किसी भी प्रोग्राम पे डबल क्लिक करके उसे चालू करते हो, right, if we talk about Windows operating system, आप क्या करते हो? मान लीजिए गूगल क्रोम मुझे ओपन करना है, मैंने डबल क्लिक की, मैंने गूगल क्रोम ओपन किया, मैंने वीएलसी मीडिया प्लेयर ओपन किया, मैंने मोजिला फायरफॉक्स ओपन किया, मैंने दूसरा कोई प्रोग्राम ओपन किया हुआ है। तो जितने भी प्रोग्राम, जितनी भी एप्लीकेशन हम शुरू करते हैं, चालू करते हैं, तो होता क्या है, उस एप्लीकेशन प्रोग्राम, जो भी वो एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन का जो भी प्रोग्राम है, उसकी जो भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, वो इस सेकेंडरी मेमोरी में से मेन मेमोरी में जाती है। कोई भी एप्लीकेशन अगर आप रन करना चाहते हो, आप उसे शुरू करना चाहते हो, तो कंपलसरीली उस एप्लीकेशन का जो प्रोग्राम है, उसकी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, वो आपकी सेकेंडरी मेमोरी में से मेन मेमोरी में आपको मूव करनी पड़ेगी, राइट। तो वो सेकेंडरी मेमोरी में से मेन मेमोरी में जाएगी, मेन मेमोरी में जाएगी तब जाकर के उसकी प्रोसेस एग्जीक्यूट हो पाएगी। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर ये मेरी सेकेंडरी मेमोरी में मैंने जो भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल की हुई है उसके कोड है। और मान लीजिए मैंने एक एप्लीकेशन ओपन की है गूगल क्रोम, तो गूगल क्रोम का जो डेटा है वो मेरी मेन मेमोरी में कुछ यहाँ पर कुछ इस प्रकार स्टोर हो गया। यहाँ पर ये मेरी मेन मेमोरी में यहाँ पर गूगल क्रोम का डेटा स्टोर हो गया। चलिए ठीक है, फिर मैंने मोजिला फायरफॉक्स ओपन किया तो मोजिला फायरफॉक्स का डेटा यहाँ पर स्टोर हो गया। फिर मैं ओपन करता हूँ मान लीजिए वीएलसी मीडिया प्लेयर, तो उसका डेटा यहाँ पर स्टोर हो गया।
फिर मैंने कुछ फोल्डर्स ओपन करके रखे हुए, राइट। तो विंडोज़ एक्सप्लोरर की भी प्रोसेस होती है जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ जुड़ी होगी, उसका भी डेटा यहाँ पर स्टोर हो गया विंडोज़ एक्सप्लोरर, ठीक है। तो ये इस प्रकार से मेरी मेन मेमोरी में मैंने जब किसी भी प्रोग्राम को चालू करने की कोशिश की, सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी में उसका डेटा स्टोर हो गया। अब दोस्तों आप देखिए मेरी मेन मेमोरी में एक दो तीन चार, चार प्रोसेस का डेटा है, चार एप्लीकेशन का डेटा है। अब मेरे पास प्रोसेसर सिर्फ एक ही है। अब ये प्रोसेसर एक टाइम पे एक ही प्रोसेस का डेटा रन कर पाएगा, ठीक है। तो एक टाइम पे या तो वो गूगल क्रोम का डेटा रन करेगा, या फायरफॉक्स का डेटा रन करेगा, या वीएलसी का डेटा रन करेगा, या विंडोज एक्सप्लोरर का रन करेगा। दोस्तों काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो फाइनल ईयर में है या ये सब्जेक्ट पढ़े हुए हैं, फिर भी उनको ये पता नहीं होता है एक टाइम पे एक प्रोसेसर पे सिर्फ एक ही प्रोसेस रन हो सकती है। ये सारी चार प्रोसेस भले ही मैंने रैम में डाल दी, भले ही मैंने मेरी मेन मेमोरी में ला दी, लेकिन प्रोसेसर तो एक टाइम पे सिर्फ एक ही प्रोसेस को रन करेगा। Are you getting my point? तो प्रोसेसर कभी भी एक टाइम पे एक साथ एक से ज़्यादा प्रोसेस को रन नहीं करता है। अब आप बोलोगे सर हम तो कंप्यूटर सिस्टम यूज़ करते हैं, मैं लैपटॉप यूज़ करता हूँ और उसमें तो मैंने कहीं प्रोग्राम्स ओपन करके रखे हुए होते हैं और हमें तो ऐसा ही लगता है कि सारे प्रोग्राम एक साथ रन होते हैं। तो चीज़ ये है दोस्तों कि अभी जो कंप्यूटर सिस्टम आ गई है उसमें एक से ज़्यादा प्रोसेसर होते हैं। मान लीजिए आपकी कंप्यूटर सिस्टम में चार प्रोसेसर है तो आपकी कंप्यूटर सिस्टम चार प्रोसेसेस को एक साथ रन कर पाएगी। दूसरी चीज़, कंप्यूटर सिस्टम थोड़े टाइम के लिए एक प्रोसेस को रन करती है, फिर दूसरी प्रोसेस को लाती है, उसको रन करती है, फिर तीसरी प्रोसेस को लाती है, उसको रन करती है। और ये जो शिफ्टिंग है इतना फास्ट होता है कि हमें ऐसा लगता है भी सारी प्रोसेस एक साथ रन हो रही है, लेकिन एक प्रोसेसर एक टाइम पे सिर्फ एक ही प्रोसेस को रन कर सकता है, ठीक है। तो समझ लीजिए भाई अभी ये प्रोसेसर पे गूगल क्रोम की प्रोसेस गई हुई है, वो रन हो रही है, फिर थोड़ी बार थोड़ी देर के बाद मोजिला फायरफॉक्स की प्रोसेस प्रोसेसर में जाएगी, रन होगी, थोड़ी देर के बाद वीएलसी की इंस्ट्रक्शंस फैच होगी प्रोसेसर में, उसको प्रोसेसर रन करेगा, थोड़ी देर के बाद विंडोज़ एक्सप्लोरर की इंस्ट्रक्शंस को वो फैच करके रन करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस प्रकार के कुछ होती है। यह है टिपिकल कंप्यूटर सिस्टम। अब दोस्तों मैं आपको ऐसा बता दूं कि भाई सेकेंडरी मेमोरी में से अगर आपको किसी भी प्रोग्राम को शुरू करना है, ठीक है, आपको किसी भी प्रोग्राम को शुरू करना है, आपको किसी भी एप्लीकेशन को शुरू करना है, तो आपको, आपको यू आर द यूजर, आपको उस एप्लीकेशन का प्रोग्राम जो सेकेंडरी मेमोरी में पड़ा हुआ है उसको उठा करके आपको रैम में डालना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब आप गूगल क्रोम ओपन करना चाहते हो, सेकेंडरी मेमोरी में से हार्ड डिस्क में आप ढूंढिए गूगल क्रोम का कौन सा कोड जरूरी है उसको रन करने के लिए, उसको उठा करके आप रैम में डाल दीजिए, फिर वो प्रोग्राम चालू होगा।
फिर आप अगर मोजिला फायरफॉक्स ओपन करना चाहते हो तो उसका प्रोग्राम यहाँ से ढूंढ करके रैम में डाल दीजिए। अब रैम में कौन सा लोकेशन फ्री है, कौन सा लोकेशन फ्री नहीं है, रैम फुल हो गई है, नहीं हुई है, ये सारी चीज़ें आपको मैनेज करनी होगी। यू आर द यूज़र, आपको मैनेज करनी होगी। अगर आपको कंप्यूटर सिस्टम यूज़ करनी है तो आपको ये सारी चीज़ें करनी होगी। अब दूसरी चीज़, आपने सारी प्रोसेस मेन मेमोरी में ला तो दी, लेकिन मैंने आपको बोला है कि एक प्रोसेसर पे एक टाइम पे सिर्फ एक ही प्रोसेस रन हो सकती है। तो यहाँ पर गूगल क्रोम की प्रोसेस है, मोजिला फायरफॉक्स की प्रोसेस है, वीएलसी की प्रोसेस है, विंडोज़ एक्सप्लोरर की प्रोसेस है। इनमें से कौन सी प्रोसेस को आप सीपीयू दोगे, कितने टाइम के लिए दोगे, कितने टाइम के बाद उस प्रोसेस के पास से प्रोसेसर आप ले लोगे और दूसरी प्रोसेस को दोगे, दूसरी प्रोसेस का सिलेक्शन कैसे करोगे, कौन सी प्रोसेस को सीपीयू देना, ये सारी आपकी जवाबदारी होगी। भाई आपको ही करना होगा। आपको अगर कंप्यूटर सिस्टम यूज करनी है तो ये सारी चीजें आपको करनी होगी, ठीक है। फिर ये यहाँ पर सेकेंडरी डिस्क में, सेकेंडरी मेमोरी में फाइल कैसे बनाते हैं, डायरेक्टरी स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, उसकी सारी रिकॉर्ड कीपिंग की जो भी चीज़ें हैं वो भी सारी आपको करनी होगी। भाई आप कंप्यूटर सिस्टम यूज़ करना चाहते हो तो इतना तो करना ही पड़ेगा। अगर मैं आपको ऐसा बोल दूँ तो आप क्या बोलोगे, भाई तौबा तौबा सर, मैं कंप्यूटर सिस्टम यूज़ करना नहीं चाहता, इसमें तो कितनी सारी चीज़ें करनी पड़ती है। आप बोलोगे भाई मैं तो सीधा एप्लीकेशन प्रोग्राम इंस्टॉल करूंगा और मैं सीधी एप्लीकेशन यूज़ करूंगा। ये कौन मेमोरी में कौन से लोकेशन पे प्रोसेस को डालनी है, कैसे डालनी है, कहाँ पर डालनी है, किस प्रोसेस को प्रोसेसर देना है, सेकेंडरी डिस्क कैसे मैनेज करनी, ये सारा मेरा काम नहीं है। इसके लिए सर आप कोई किसी को अपॉइंट कर लीजिए। तो ये सारे काम करने के लिए हमने अपॉइंट किया है Operating System को, जो कि आपका ये सारा काम मेन मेमोरी में कहाँ पर प्रोसेस को लोड करना है, कौन सी प्रोसेस को लोड करना है, कौन सी प्रोसेस को प्रोसेसर देना है, कितने टाइम के लिए देना है, सेकेंडरी डिस्क जो सेकेंडरी मेमोरी उसका मैनेजमेंट कैसे करना है, फाइल मैनेजमेंट, डायरेक्टरी मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें कैसे मैनेज करनी है, यही काम Operating System का है। तो Operating System बोलती है भाई प्रोग्रामर्स, यूजर्स, मैं बैठा हूं, मैं ये सारी चीज़ें हैंडल कर लूंगा, आपको क्या करना है, सिर्फ आपका जो एप्लीकेशन प्रोग्राम है वो जस्ट आपको ओपन करना है, रन करना है, मैं आपको सारी सारी कन्वीनियंस देने को तैयार हूं। और वही टास्क, वही काम है Operating System का, ठीक है। तो अल्टीमेटली दोस्तों कंप्यूटर सिस्टम, एक जो पूरी कंप्यूटर सिस्टम बनती है उसमें क्या-क्या होता है। जो कंप्यूटर सिस्टम होती है उसमें दोस्तों एक होता है हार्डवेयर। हार्डवेयर मतलब हमारी हो गई ये मेन मेमोरी, हमारी हो गया प्रोसेसर, ये आईओ डिवाइसेस, ये सेकेंडरी मेमोरी, ये सारी चीज़ें क्या हो गई हार्डवेयर। तो एक होती है हार्डवेयर, दूसरी होती है हमारे application programs which are softwares, right. हम, हमने जो भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल की हुई है, क्रोम इंस्टॉल की हुई है, एक्सप्लोरर इंस्टॉल किया हुआ है, फायरफॉक्स इंस्टॉल किया हुआ है, वीएलसी इंस्टॉल की हुई है, तो हमारे जो भी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स है वो होते हैं हमारी कंप्यूटर सिस्टम में, वेरियस एप्लीकेशंस। और हम खुद भी हमारी एक कंप्यूटर सिस्टम का पार्ट ही तो है, तो यूजर्स, तो कंप्यूटर सिस्टम का पार्ट है हार्डवेयर, एप्लीकेशंस एंड यूजर्स। अब ये यूजर्स अच्छे तरीके से एप्लीकेशंस को हार्डवेयर के अंदर रन कर पाए, उसके लिए यूजर्स को हेल्प करने के लिए हमने क्या लाया, हमने लाई operating system. So we will say I will put operating system in between this two. तो यहाँ पर है हमारी Operating System. अब देखिए मैंने Operating System को हार्डवेयर और एप्लीकेशंस के बीच में रखा हुआ है, राइट। तो समझने की कोशिश कीजिए, this operating system provides a bridge और it, it bridges the gap between application programs and hardware. It provides intermediary, it works as intermediary between applications or software programs and hardware. It works on behalf of user. It works for the convenience of users, right? तो ये है Operating System. अब Operating System क्या है, कंप्यूटर सिस्टम में उसका स्थान कहाँ पर है, क्यों है, किस लिए है, क्या करती है, ये बेसिक आपको मैंने बर्ड्स आई व्यू आपको दे दिया। अब चलिए समझते हैं। So if I want to define operating system, operating system क्या है अगर मैं आपको बताना चाहूं, व्हाट इज Operating System, तो सबसे पहला Operating System क्या है, it is a program, it is a program that controls the execution of application programs. Operating System is a program that controls the execution of application programs. Second point, it works as an intermediary between application programs or you can say users and hardware.
So operating system एक प्रोग्राम है जो एप्लीकेशन प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन को कंट्रोल करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम हार्डवेयर और एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के बीच में इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट की तरह काम करता है। और another most important task of operating system is to manage resources. Operating system का मेन काम है रिसोर्सेज को मैनेज करना, मेन मेमोरी को मैनेज करना, प्रोसेसर को मैनेज करना। यहाँ पर रिसोर्सेज हमारे हार्डवेयर रिसोर्सेज भी हो सकते हैं और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज भी हो सकते हैं। Here the resources can be either hardware और it can be software resources. ठीक है, अगर हार्डवेयर रिसोर्सेज की बात करें तो हार्डवेयर रिसोर्सेज में क्या-क्या आता है? तो दोस्तों हार्डवेयर रिसोर्सेज में आएगा एक तो कीबोर्ड आएगा, प्रिंटर आएगा, माउस आएगा, प्रिंटर, माउस। फिर हार्डवेयर रिसोर्सेज में आएगी हमारी मेन मेमोरी जिसे हम बोलते हैं रैम, फिर आएगा हमारा सीपीयू जो कि हमारा प्रोसेसर है। तो ये हो गए दोस्तों सारे हार्डवेयर रिसोर्सेज, इन सबको मैनेज करना, एफिशिएंटली मैनेज करने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम करती है, राइट। सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज में क्या क्या आएगा? पाइप्स आएगी, पाइप्स जो कि दो प्रोसेस के कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है। मॉनिटर्स आएंगे, सेमाफोर्स आएंगे। दोस्तों ये जो मॉनिटर्स है, this monitors are not those are, uh, screen कि जिसके ऊपर हमें ये सारी चीज़ें दिखती है, ये वो मॉनिटर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। ये मॉनिटर और सेमाफोर प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के लिए यूज़ होते हैं। uh, हम पढ़ेंगे इनको, uh, प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन जब टॉपिक पढ़ेंगे उसमें। तो इन सबको मैनेज करने का काम, ये भी सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज है, इनको मैनेज करने का काम भी ऑपरेटिंग सिस्टम का है। इफिशिएंटली ये सारी चीज़ें मैनेज होनी चाहिए, ठीक है। So this is what operating system is, or you can say that these are the task of operating system, these are de- different definitions of operating system, whatever you want to say. Now which are the examples of operating system? आप सबको पता होगा काफी examples, let's say Unix, Linux, Windows, Apple. तो ये सारी, अ, personal computer based operating system है। अगर मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो है एंड्रॉयड, iOS, तो ये सारी ऑपरेटिंग सिस्टम्स है, राइट। और ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम ये काम करती है, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है ये, ठीक है। Next, goals of operating system, which are the goals of operating system. तो सबसे पहला गोल है दोस्तों, it must provide convenience to users. वो यूजर को कन्वीनियंस प्रोवाइड करनी चाहिए, यूजर को कंप्यूटर सिस्टम यूज करने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये सारी जो टेक्निकल चीजें हैं वो यूजर को डील करने की जरूरत ना पड़े, ऐसा काम करना चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम को, right. So the one of the goal of operating system is to provide convenience to users. And another goal of operating system is to efficient utilization of resources. Resources काफ़ी है हमारे पास, लेकिन हमारे पास प्रोसेसेस भी काफ़ी है, तो हमारे जो रिसोर्सेज है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन होना चाहिए, इफिशिएंट मैनर में यूटिलाइजेशन होना चाहिए, ये इंश्योर करने का काम है ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो ये है दोस्तों पूरी कहानी ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, क्या काम करती है, क्यों है, ये सारी चीज़ें समझने के बाद आए अब गेट के एग्जाम का सिलेबस का एनालिसिस करते हैं with perspective from operating system. तो दोस्तों गेट के एग्जाम में ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम का सब्जेक्ट है, छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा सब्जेक्ट है, छोटा सा सिलेबस है, जिस सिलेबस को मैंने चार यूनिट में डिवाइड किया हुआ है, अलग-अलग चार यूनिट। पहला यूनिट है system calls, process, threads, CPU and IO scheduling. तो यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे कि भाई जो प्रोसेस है वो प्रोसेस क्या है, प्रोसेस के एट्रीब्यूट्स क्या है, कौन-कौन से ऑपरेशंस प्रोसेस के ऊपर, अ, हम कर सकते हैं, प्रोसेस की पूरी लाइफ साइकिल में प्रोसेस कौन-कौन से अलग-अलग स्टेट में जाती है, ठीक है। और जैसे मैंने बोला कि एक प्रोसेसर पे एक टाइम पे एक ही प्रोसेस काम कर सकती है और मेरे पास काफ़ी सारी प्रोसेस मेरी मेन मेमोरी में पड़ी हुई है, तो कौन सी प्रोसेस को वो सीपीयू देना, कितने टाइम के लिए देना, ये सारी कहानी, that is CPU scheduling, right. तो ये सारी कहानी हम पढ़ेंगे यूनिट वन में। दोस्तों यूनिट टू है वो है इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन। दो प्रोसेस को एग्जीक्यूशन करने के लिए एक दूसरे के साथ बात करने की जरूरत पड़ सकती है। तो ये दो प्रोसेस कैसे बात करेगी आपस में, ये अगर दो प्रोसेस आपस में बात करना चाहती है तो इनमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, उन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व कर सकते हैं हम। डेडलॉक आ सकता है, डेडलॉक कैसे आ सकता है, कौन सी कंडीशन पे आ सकता है, डेडलॉक ना आए उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आएगी यूनिट टू में। अब दोस्तों ये जो यूनिट वन एंड टू है, this unit one and two deals with process management, ठीक है। तो ये सारी चीज है आती किसके अंदर, प्रोसेस मैनेजमेंट।
Then unit three is about memory management. मैंने बताया मेमोरी हमारी लिमिटेड है और काफ़ी सारी एप्लीकेशंस आप ओपन करके बैठे हुए हो, तो कौन सी एप्लीकेशन के प्रोग्राम को मेन मेमोरी में कहाँ पर लोड करना, कौन सा लोकेशन फ्री है, कहाँ पर उसे लोड करना, मेन मेमोरी फुल हो गई है तो कौन सी प्रोसेस को मेन मेमोरी से बाहर निकाल देना और इसको वहाँ पर लाना, ये सारी चीज़ें मेमोरी मैनेजमेंट में आती है। वर्चुअल मेमोरी में क्या आती है, अब मेरी मेन मेमोरी छोटी है लेकिन मेरा जो प्रोग्राम है, मेरी मान लीजिए एक गेमिंग की एप्लीकेशन है, अब उस गेमिंग के एप्लीकेशन को रन होने के लिए पूरी एक जीबी की रैम चाहिए और आपके पास सिर्फ पाँच सौ बारह एम बी की रैम है, फिर भी मैं गेमिंग की एप्लीकेशन अगर मेरी कंप्यूटर सिस्टम में रन कर सकता हूँ, so that is because of virtual memory, right. तो क्या है ये चीज़ और कैसे ये चीज़ हैंडल होती है, ये सारी चीज़ हम पढ़ेंगे यूनिट थ्री में। And this unit three is nothing but memory management. And the last one is file system. तो हमारी सेकेंडरी डिस्क में डायरेक्टरी स्ट्रक्चर कैसे बनता है, उसके अंदर फाइल्स कैसे बनती है, राइट। हर एक फाइल के कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं, फाइल का नाम होता है, उसका एक्सटेंशन होता है, उसकी साइज होती है, ये फाइल किसने बनाई है, ये सारी इन्फॉर्मेशन रखनी पड़ती है, ये फाइल लास्ट कब मॉडिफाई हुई थी, ये सारी चीज़ आप देखते हो आपकी कंप्यूटर सिस्टम में, राइट। तो ये फाइल के रिलेटेड ये सारी इन्फॉर्मेशन को मैनेज करना, जब मैं किसी फाइल को सर्च करने की कोशिश करूँ तो उनको उसको तुरंत निकाल कर लेकर के आना सेकेंडरी डिस्क में से, तो ये सारी चीज़ें आती है यूनिट फोर में और जो कि है फाइल मैनेजमेंट। तो ये है दोस्तों Operating System का GATE का syllabus. अब अगर आपने मेरा पूरा GATE की एग्जाम का कंप्यूटर साइंस का syllabus analysis और कैसे पढ़नी चाहिए, ये कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट को, वो वीडियो देखा हो तो उसमें मैंने समझाया हुआ है, उसमें मैंने बताया हुआ है कि जनरली GATE की एग्जाम में ये जो अपना सब्जेक्ट है Operating System, जनरली GATE की एग्जाम में Operating System के छः से आठ मार्क के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कितने? छः से आठ मार्क के, ये कम नंबर नहीं है। और कुछ कुछ एग्जाम है तो दोस्तों दस मार्क के क्वेश्चन भी पूछे गए और कुछ कुछ एग्जाम में बारह मार्क्स के क्वेश्चन भी पूछे गए। अब आप देखिए दोस्तों, आठ मार्क्स ऑन एन एवरेज अगर हम पकड़ कर चले तो आठ marks is not a small number. Subject small है, सब्जेक्ट बहुत ही छोटा है, लेकिन आठ मार्क इस छोटे syllabus के अंदर से आठ मार्क्स पूछना, दैट इज वेरी बिग. दूसरी, so this is advantage for us दोस्तों, और ये सब्जेक्ट इजी है, बहुत आसानी से समझ में आ जाता है। तो ये आठ मार्क्स Operating System के जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये सारे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, बहुत ही आसान क्वेश्चंस है, जिसको हम आसान से आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, हमारे टोटल मार्क्स में इसको कवर कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए अब कौन से पोर्शन में से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, अप्रॉक्सीमेटली रफ एनालिसिस अगर हम बात करें तो दोस्तों ये जो यूनिट वन और टू है दोस्तों, इनमें से ऑलमोस्ट थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट ऑफ क्वेश्चंस दोनों यूनिट में से आते हैं। और अगर मैं यूनिट थ्री की बात करूं तो उसमें से twenty to twenty five percent of questions आते हैं और यूनिट फोर में से ten to fifteen percent of questions आते हैं। मतलब अगर ऑपरेटिंग सिस्टम के मान लीजिए आपके एग्जाम में दस मार्क के क्वेश्चन है तो उसमें से तीन से चार मार्क के क्वेश्चन हो सकते हैं यूनिट वन में से हो, तीन से चार मार्क के यूनिट टू में से हो, दो से तीन मार्क के क्वेश्चन शायद यूनिट थ्री में से हो और एक या दो मार्क्स के क्वेश्चन शायद यूनिट फोर में से हो, राइट। सो ये है दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम का सिलेबस एनालिसिस। तो आज के सेशन में हमने ऑपरेटिंग सिस्टम के का इंट्रोडक्शन देखा, क्या है, क्यों है, क्या करती है, कंप्यूटर सिस्टम में उसका एग्जिस्टेंस क्या है, ये सारी चीज़ें हमने देखी और उसके सिलेबस का एनालिसिस भी किया। अब नेक्स्ट सेशन से हम इस ऑपरेटिंग सिस्टम के सब्जेक्ट के अंदर डुबकी लगाएंगे। Thank you.